नय साल पर आज किसानों को सौगात देंगे प्रधार मंतुरी नरेंद्र मोदी, किसान सम्मान नेदी की दसवी किष्ट आज पीए मोदी ट्रांसफर करेंगे नए साल के मौके पर पिये मोदी ने ट्वीट कर ये जानकारी दिया और नए साल का पहला दिन किसानों के लिए सौगात लेकर आया है और प्रधार मंतुई नरेंद्र मोदी ने कहा कि नए साल का पहला दिन किसानों को समर्पित है 20,000 करोड की राशी ट्रांस्वर की जाएगी प्रधार मंतुरी नरेंदर मोदी ने कहा है तो इस वक्त की महत्वपूर खबर आपको बता रहा है नवर्ष किसानों के नाम किसानों को समर्पित है नए साल पर आज किसानों को प्रधार मंतुरी नरेंदर मोदी सौगात दे गया आपके सामने फिलाल हम आपको चार तस्वीरे दिखा रहे हैं प्रधार मंतुरी नरेंदर मोदी ने किसानों को न्यू येर का गिफ्ट दिया है किसान सम्मान ने दी कि जो दसवी किष्ट है वो आज किसानों के खातों में जमा करा दी जाएगी 20,000 करोड़ रुपे टोटल ये पूरी किष्ट है जो किसानों को दी जाएगी अनकी किसानों को सौगात नवर्ष पर साल के पहले दिन साल 2022 और पहला दिन किसानों के नाम किसानों को समर्पित और चौथी तस्वीर आद द करने वाला है क्योंकि दसवी किष्ट जारी होगी किसान सम्मान निधी की प्रधार्मंतुरी नरेंद्र मोदी ने कहा है कि नए साल का पहला दिन किसानों को समर्पित है प्रधार्मंतुरी नरेंद्र मोदी ने ट्वीट कर ये जानकारी दी है उन्होंने कहा है वीडियो कांफ जब हमने पीम किसान योजना शुरू की तो कहा जाता था कि इस रकम में किसान का क्या भला होगा आज आपने बता दिया कि हमारे किसान इन रकम का कितना अच्छी तरह से उप इस्तमाल कर रहे हैं पीम का किसानों को नियू येर गिफ्ट साल की शुरुआत किसानों को सौगात पुधान मंतरी नरिंद मोदी ने साल के पहले दिन किसानों को बड़ा तोफ़ा देने जा रहे हैं आज प्येम मोदी प्रधान मंतरी किसान संबान निधी की दस्वी किस्त किसानों के खाते में डालेंगे प्येम मोदी ने ट्वीट कर बताया कि नए साल का पहला दिन अन्न दाताओं को समर्पित होगा दोपहर 12 बच कर 30 मिनट पर वीडियो कांफरेंसिंग के जरीए प्येम किसान संबान निधी की दस्वी किस्त जारी करने का स्वभाग मिलेगा प्रधान मंतरी किसान संबान निधी की शुरुआत दिसंबर 2018 में हुई थी इसके तहट लाभार्थी किसानों को हर साल 6,000 रुपए दिये जाते हैं जो 3 किस्तों में डिरेक्ट बेनेफिट ट्रांसपर यानि डीवीटी के जरीए सीधे किसानों के खाते में जाते हैं अब तक 9 किस्तों में किसानों को 1,60,000 करोड रुपए का लाभन मिल चुका है दसमी किस्त में आज 10 करोड से जादा किसानों के खाते में 20,000 करोड की राशी ट्रांसपर होगी पियम मोदी इस दौरान किसान संगठनों से बाचीत भी करेंगे और साड़े 300 किसान उतपादक संगठनों को 14 करोड रुपए से जादा का एक्वीटी ग्रांट भी जारी करेंगे जिससे सवा लाथ किसानों को फायदा होगा दौर जी बताईए आपके खेती के समन में जरा मैं सर यहाँ एक सैफरान ग्रोवर हूँ सर पिछले 30 साल से मैं यही खेती कर रहा हूँ खुद ही यह जो सैफरान था थोड़ा पीछे गया था लेकिन जनाब गौर्मन की मुदाखलत से गौर्मन की कोशिश से आब यह दुबारा लियू ही है लाभारती किसान पिएम किसान की ओफिशिल वेबसाइट पर जाकर फार्मस कॉर्नर वाले आप्शन के जरिए लाभारती सुची में अपना नाम तलाश कर कनफर्म हो सकते हैं पिएम मोदी के खुशाल भारत के सपने की धुरी रहे हैं अनदाता पिएम किसान निदी सम्मान जैसी डीवीटी वाली चलाई गई उनकी योजनाओं से किसानों को बड़ी रहत मिले हैं फिर रिपोव जी मीडिया लखनाओ से अधिक जानकारी के लिए जी मीडिया रिपोर्टर अंकित हमारे साथ जुड़ चुके हैं अंकित प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देश के अंदाता को न्यू यर का गिफ्ट देने जा रहे हैं यानकी नए साल का पहला दिन किसानों को सम्मर पैद पूरी जानकारी देखें साफ तोर पर इसको आप ये इस तरीके से समझे कि ये किसानों के लिए खुशियों की किस्थ है जो दसवी किस्थ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये जारी कर देंगे देश भर के तकरीबन 10 करोड से ज़्यादा किसान परिवारों को इसका लाब होने वाला है किसानों तक ये रासी सीधे पहुचने वाली है और ये खुशियों की चाबी है जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने साल के सुरवात में दे दिया है और साफ तोर पर किसान इससे अपने आपको खुद भी जोड़ते यानि कनेक करते हुए नजर आते हैं सिर्फ इतना ही नहीं है इसके बाद तीन तारीक से शुरू हो जाएगा टीका करण भी यानि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लगातार देश के लिए किस तरीके से अग्रिसर हो करके और अग्रिनिम हो करके काम कर रहे है ये उसकी मिसाद और सबसे ज़्यादा अगर आप इसको देखे तो इस कदर देखिए क्योंकि जरूरी यही हो जाता है कि इस देश का किसान वही आगे बढ़ करके आपको खड़ा नजर आता है तो जिस तरीके से बीते दिनों गतिरोद देखने को मिला था और इसके बाद आब ये खुश्यों की किस्त है जो सीधे उनके अकाउंट में जाने वाली है बीस हजार करोड की यह जो बड़ी धनराशी है आज वो वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरीए एक तरीके से कहें तो सीधे खाते में पहुशने वाली है जो सम्मान मिलता है किसानों को इस योजना के द्वारा यानि इस योजना का नामी है किसान सम्मान ने दी तो ऐसे में जो उनको सम्मान मिलता है वो अपने आप में इस देश की सबसे बड़ी योजना है और इससे पहले आपने देखा होगा कि 2018 से ये शुरू होई है लेकिन ये अपने आप में एक बड़ी योजना है जो सीधे फ़न ट्रांसपर होता है यानि 9 किस्ते आप तक लगातार ट्रांसपर हो चुकी है जिसमें किसी भी तरीके का अभी तक आपको कोई भी इस पर सवाल नहीं खड़ा कर सकता है कि हाँ ये योजना हम तक नहीं पहुंची है इस तरीके से लेकिन देखिए किस तरीके से आज प्रधान मंतुरी जब बटन दबाएंगे हम मिसा से मानते हैं कि बटन दबता है और सीधे खाते में पैसा जाता है यानि जो लगातार मोदी गवर्में के जरिये जमा कर दी जाएगे और प्रधार मंतुरी नरेंदर मोदी के सानों को सौगात देंगे तो अब